नमस्कार मैं डॉक्टर मदनलाल भट वाइस चांसलर किंग जॉर्ज मेडिकल इन्वेस्टी आज मैं संचेफ से कोविड नाइंटीन कोरोना वाइरस इंफेक्शन से बचने के लिए और उसके खतरों के बारे में संचेफ में बताने जा रहा हूँ सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि विश्व में 98 प्रिस्ट कोरोना वाइरस के मरीज माइड नेचर के हैं केवल दो प्रिस्ट मरीज गंभीर है इन 98 प्रिस्ट मरीजों को अगर केवल अपने स्वास्त का ध्यान रखें आराम करें और किसी तरीके की कोई इस्ट्रेस या टेंशन न ले तो ऐसे मरीज स्वतर ठीक हो सकते हैं केवल दो प्रिस्ट ऐसे मरीज हैं जो गंभीर इस्थती में हैं और उनकी खत्रे के लिए उनके साथ ज़्यादा उम्र का होना 65-70 साल से ज़्यादा की उम्र डाइबेटीज, ब्लड प्रिशर, किड्नी या कैंसर जैसी किसी बीमारी से गरसित होना या शरीर की रोग प्रतिरुद्धक छमता किसी अन्ने कारण से कम हो जाने के कारण उनको खत्रा है वास्तो खत्रा तो एक प्रिश्द से कम है क्योंकि community spread जो विश्य में हो गया है इस समय जो surveillance society में हो रहा है community में उससे ये देखा जा रहा है कि हजारो हजार मरीज ऐसे हैं और भारत वर्ष में 60-70 प्रिश्द ऐसे मरीज हैं जो asymptomatic हैं अगर उन asymptomatic मरीजों को देखा जाए तो भारत में भी मृत्युदर एक प्रिश्द से कम है वास्तों में मृत्युदर तो तीन प्रिश्द है जिन मरीजों को देखा गया है लेकिन वास्तिविक्ता यह है कि अगर सोसाइटी का पूरा सर्वे किया जाए तो यह प्रिश्द से कम मृत्युदर निकल के आईगी ऐसी स्थती में बचने के लिए जो सामाने उपाय हैं मैं उनको संचेप में बता रहा हूँ जिसको कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में स्वस्त व्यक्ति उपाय के माध्यम से बच सकता है और कोई व्यक्ति अगर संक्रमित हो गया क्रोना वाइरस से तो भी उससे ठीक होने की संभावना बहुत ही जादा रहेगी पहली तो बात यह है कि व्यक्ति को स्वस्त जीवन शैली का पालन करना चाहिए स्वस्त जीवन शैली में 6-8 घंटे की अच्छी नीद लेना अवश्यक है इस नीद के घंटे में रात को 10 बजे से प्रातर 4 बजे का समय अवश्य इंक्लूडेड होना चाहिए दूसरा आवश्यक है कि व्यक्ति को परियाप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए परियाप्त पानी में 3-4 लीटर या 5 लीटर तक गर्मी में धोप में निकलने वाले व्यक्ति को और इस गर्मी के बावजूद भी गुंगुना पानी लेना स्वास्त के लिए ज़्यादा हितकारक है तीसरा जो अतियावश्यक विशे है कि सुपाच ये पोश्टिक भोजन लेने की आवश्यक्ता है समय समय से और फलों और सब्जियों का बहुतायत में प्रयोग करने की आवश्यक्ता है इस समय पे फास्ट फूड, जंक फूड, कोल ड्रिंग, आईस क्रीम इन सब से बिलकुल बचने की आवश्यक्ता है स्मोकिंग से बिलकुल बचने की आवश्यक्ता है और कुछ ऐसी आउशधियां है जो पूरा विश्व जिनकी गुणवत्ता को मानते हुए प्रयोग कर रहा है वो भारत की आईरुएद में भी प्रचलित है उनका भी प्रयोग करने की आवश्यकता है बचने के लिए और इलाज की दृष्टी से भी इसमें सबसे आवश्यक है जो सिट्रस फूर्ट्स है नीबू, संत्रा, मुसम्मी उनका सेवन करना नीबू को गुनगुने पानी में डाल करके अद्रक के टुकडे के साथ अगर उनको उबाल के लिया जाए तो वो रोग प्रतितुर्द्दक छमता भी बढ़ाता है और कोरोना में ठीक होने की संभावना भी बढ़ावा देता है उसके साथ गिलोवे रोग प्रतिरोज़क छमता बढ़ाती है गिलोव का काढ़ा लेना या अद्रक काली मिर्च का काढ़ा लेना तुलसी के पत्ते के साथ उबाल करके सुभे शाम लेना भी इसमें हितकर है दिन भर गरम पे पदार्थ लेते रहना जैसे हर्बल्टी है या ग्रीन चाय का प्रियोग करना भी मिस्वास्त के लिए हितकर है हल्दी का भी ऐसा प्रभाव देखा गया है कि रोग प्रतिरोज़क छमता भी बढ़ाती है वाइरल इंफेक्शन से बचत करती है तो हल्दी दूद में डाल करके साथ में अगर काली मिर्च को भी प्रियोग किया जाए खास तोर से हल्दी चार तो काली मिर्च एक की अनुपात में अगर दूद में डाल करके लिया जाए तो ये भी कोरोना इंफेक्शन में सहाइक है और लहसुन में भी एंटिवाइरल प्रापरिटी देखी गई है तो लहसुन, काली मिर्च और अदरक का मिश्रन पी प्रयोग किया जाए कच्चा या खाने के साथ सलात के रूप में थोड़ी सी मात्रा में तो ये भी रोग से बचाने में सहाइक है और कोई भी व्यक्ति इसमें जो संक्रमित होता है अगर वो तनाव बहुत नहीं लेगा, घबराहट का शिकार नहीं होगा और अपनी कोम आर्बिट कंडिशन्स जो भी है अगर डाइबिटीज है, थाइराइड की प्रावलम है अन्य कोई प्रावलम है तो उसका समचित उपचार लेते रहे और उनसे बचने की आवश्यक्ता है अगर वो बीमारी कंट्रोल में रहेगी तो इससे खत्रा उतना नहीं होगा और एक सवभागी की बात है कि इस प्रावलम में माना जाता था कि गर्वती महिलाओं के लिए बच्चों के लिए भी बहुत खतरनाक बीमारी हो सकती है लेकिन जो भारत में देखा गया है कि गर्वती महिलाएं भी बहुत जल्दी ही शिग्र वाइरल फ्री होकर के डिश्चार्ज हो रही है हमारे किंग जोची किसा विश्विद्यालाएं में दो महिलाएं 6 महिने और 8 महिने की प्रिगनेंसी के साथ 5 दिन से कम समय में वाइरल फ्री होकर के डिश्चार्ज हो गई छोटे बच्चों में भी तीन महीने का बच्चा, गोरकपुर में हमारे इहां धाईवर्स का एक बच्चा, उत्तर प्रदेश में एक और नौ महीने का बच्चा, ऐसे महाराष्ट में भी छोटे बच्चे नौजात शिशुओं को वाइरस इंफेक्शन से इस कोरोना वाइरस स अधर social distancing या physical distancing का पालन करें, हाथ को बार बार साबन पानी से धोते रहें या hand sanitizer का प्रेयोक करें और बाहर निकलते से मास्थ का नियतिन रूप से यहाथ कोई प्रेयोक करें तो वो बस सकता है और यही इस virus की लड़ाई के लिए सबसे बड़ा साधन है और अपने को बचाएं, दूसरों को बचाएं, इस संदेश से जितना भी अपने को लाभानुवित करें, दूसरों को बता करके लाभानुवित करें, वही इस मानोता की बहुत बड़ी सेवा होगी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद.